आजादी के लिए भारत का संगर्श आधनिक विश्व के महनतम संगर्शों में से एक है दूर दर्शन समाचार इतिहास की धारा बदलने वालों की एक जलक रोजाना आप के लिए लेकर आ रहा है आज की कड़ी में हम बात कर रहे हैं स्वतंतरता सेनानी अर्धेंदू दस्तिदार के बारे में आज की कड़ी में हम महान करांतिकारी स्वतंतरता सेनानी अर्धेंदू दस्तिदार को उनकी पुर्णे तिथी पर शध्धानजली अर्पित कर रहे हैं 1930 में 24 अप्रेल को उनका निधन हुआ था। अरधेंदू अपनी किशोरा वस्था में ही परिवार छोड़कर चटगाव में मास्टर दा सोरिसेन के नित्रित्म में रेविलूशनरी पार्टी के सक्रिय सदस्से बन गए। चटगाव शस्त्रागार पर हमले के कुछ सब्ता पहले वे उच्च शक्ति के बम बनाने में काम आने वाले पिकरिक एसिट पाउडर के कारण हुई एक दुरघटना में गंभी रूप से जल गए थे। 1930 में 18 अप्रेल को शस्त्रागार पर हमले में शामिल होते समय भी वे पूरी तरह स्वस्त नहीं हुए। 22 अप्रेल को जब क्रांतिकारियों ने जलालाबाद पहाडियों में ब्रिटिश सेना से मुर्चा लिया तो अरधेंद को पेट में गहरी चोट लग गई जिसके कारण वे बेहोश हो गए। अगले 23 अप्रेल को कुछ गाव वासियों ने पहाड़ी की चोटी से अरधेंद को खायल अवस्ता में पड़ा दिखा और उन्हें चटगाव अस्पताल ले जाया गया। उन्होंने ये बताने से इंकार कर दिया कि चोट कैसे लगी है। ले चटान की तरह अचल और अडिक थे। कुछ और घंटों तक अरधेंदु मौत से जूशती रहे। और आखिरकार 24 अप्रेल 1937 को उनकी मृत्य हो गई। स्वदेश की माटी के माहान सपूल अरधेंदु दस्तिदार को हमारा साधर नमन।